क्या दूप है मेरा गाना गाने को मन कर रहा है नमस्कार सिम्बा कितना खुप्सूरत दिन है ना सिम्बा क्या तुमने सुना सिम्बा सिम्बा क्या कर रहे हो क्या मैं तुम्हारी मदद करूँ क्या दूढ रहे हैं मताओ ना जाओ यहां से क्या तुम्हें देख नहीं रहा मैं अपने शिकार का अभ्यास कर रहा हूं कहीं और क्यों नहीं जाती ठीक है मुझे माफ करना सिंबा मैंने तुम्हें परिशान किया मैं चलती हूं आपका दिन शुभ हो नमस्कार क्या तुम सिर्फ देखोगे या बात भी करोगे नहीं नहीं मैं मुझे माफ करना आज से पहले मैंने ऐसे जानवनों को कभी नहीं देखा हूं क्या हमने तुम्हें डरा दिया हूं चिंता मत करो हम कुछ नहीं करेंगे यह सब को अपने करीब आने देते हम सबसे दोस्ती कर लेते हैं हमें शांती सराना पसंद है आप लोग कुछ कर रहे हैं तो मैं आपके काम में बाधा नहीं डालूगा मैं आपको अकेला छोड़ देता हूं अगली बार तुम देखना हम तितलिया बन चुके होंगे तितलिया आप लग मेरी टांग हीच रहे हो ना आपके पास कोई पंक नहीं है अभी तो नहीं लेकिन जल्दी हम इन में बुन्ना ही करेंगे आपको यह बुन्ना किस ने सिखाया आप सब तो एक ही उमर के लग रहे हो हम है इससे पहले तुम हम से और सवाल पूछा को तुम नहीं लगता कि तुम्हें बता देना चाहिए कि तुम कौन हो तुम्हारा नाम क्या है मैं सिम्बा हूँ, मैं जंगल के बारे में सब कुछ जानना चाहता हूँ ओ, ये सिम्बा है, ये राजाशेर का बेटा है सिम्बा, तो तुम राजाशेर के बेटे हो हाँ मैं हूँ, क्या आप मेरे पिताजी को जानती है हाँ कोई उन्हें जानता है वो हम सब के महान नेता थे और हाँ वो बहुत नेक दिल थे वो हमेशा दोस्नों की मदद के लिए तैयार रहते थे हाँ बहुत बुद्धिमान और होश्या राजा थे वो एक दिन मैं भी उनके जैसा महान बनूँगा हाँ सिंबा तुम्हें अभी बहुत कुछ सीखना है जानता हूँ इसने मैं हमेशा सवाल पूछता रहता हूँ मैं चाहता हूँ वो मुझ पर गर्व करने के लिए यह बहुत छोटा नहीं है तुम्हें क्या लगता है तुम राजा बन पाओगे यह मेरी किसमत होगी मैं जानत करने से अगे जाओ तुम्हें बहुत अजीब प्रकार के कीट पतंगे दिखाई देंगे जो बहुत बनने जा रहे हैं। सच में इसका मतलब वो भी आप लोगों की तरह व्यस्तोंने जा रहे हैं और तित्लियां बढ़ने के लिए तयार हो रहे हैं हाँ लेकिन अब ही वो स तुम कौन हो और यहां क्या कर रहे हो तुम इसा ऐसे चुपके से उनके पास नहीं जा सकते हो माफ करना पर वेनेसा निका में आँ सकता हूं वो शायद पूरा खतम कर सके लगता है यह हमारी जासुची करने आया है नहीं उन्होंने मुझे सिखा कि तुम मुझे इस धागे की बुनाई के बारे में कुछ बता सकते हो आपको इस काया पलट के बारे में मालूम होना चाहिए ऐसा तब होता है जब वो लार्वा सुंदर तितलियों बन जाती है लेकिन ये कैसे हो सकता आपके पास तो पंक भी नहीं है पहले तो तुम हमारे इलाके में आते हो और फिर हमें जूटा बोलते हो अभी तुम बहुत छोटे हो अभी बहुत कुछ सीखना बाकी है मैं समझ गई, वो लोग तुम से चुटकारा पाना चाती थे, इसलिए यहां भेजा है मेरा ये मतलब नहीं था, मैंने इस से पहले इस सब नहीं सुना है मैं सिर समझने के कोशिश कर रहा हूँ वो रामत मानों, वो समय से पहले खतम करने के कोशिश कर रही है तो जब मैं राजा बन जाँगा तब आप लोगों के पास मेरे ले समय होगा अरे कहीं ये सिंबा तो लेजी इसका मतलब ये नहीं कि वो कुछ भी कर सकता है राजा का बेटा होकर इसे कुछ नहीं पता मगर ये सीख दो सकता है तुम्हें क्या लगता है हम सब मिलकर इसे काया पलेट के बारे में सिखा दे मेरे पास आओ मेरे दोस्त तुम्हें पता है मैं क्या जोड़ने के कोशिश कर रही हूँ ये टोपी की तरह दिख रहा है हाँ ये टोपी की तरह दिख रहा है और मैं बहुत जल्दी इसमें सो जाओंगे और जल्दी ही हमारी शरी में परिवर्तन होने लगेंगे और हम आराम दाइक महसूस करेंगे ये बहुत नाजुक दिख रहे हैं ये सुरक्षा का वज़ हमें बचा के रखते हैं जब हम सोते हैं और हाँ ये प्रकृती ने हमारा जीवन चक्र ऐसे ही बनाया है ओ क्या मैं समझा नहीं काया पलट काया पलट का मतलब होता है परिवर्तन समझाना थोड़ा मुश्किल है पर तुम जल्दी परिवर्तन देखोगे तुम तो छोटे अंडे की तरह दिख रहे हो हम नाजब दिख रहे हैं लेकिन यहीं कवचमानी सुरक्षब करता है क्या तुमारा अंदर दम नहीं गुट रहा हाँ हाँ लेकिन हमारी जिंदगी चलने की यही प्रकृया है हमारी चिंदा मत करो हम ठीक है जल्दी ही फिर मिलेंगे यह तुम लोग क्या कर रहे हो तुम अंदर सांस नहीं ले पाओगे तुम इसके बारे में चिंदा बिलकुल मत करो हमारे लिए बड़ा होने का यही तरीका है समझ गए ना तुम हाँ देखो तुम परिशान मत हो हम इसे साश्वे पसंद करते हैं हमेन अए दोस पसंद है हम जल्दी मिलेंगे रुको यह सब अपने कवच में सोने जा रहे है उमीद है यह सब ठीक रहे मैं तो दुविधा में हूँ सिम्भा तुम यहां हो मैंने सुना है कि तुम्हारा मन कुछ ठीक नहीं है कहीं कुछ गलत नहीं हो इसलिए मैं साथ रहूँगा तो सिम्भा क्या हुआ है क्या तुम्हें यहां डर लगता है मैंने जो देखा तुम उस पे विश्वास नहीं करोगे वो सब बुनाई कर रहे थे और बिना पंक के उड़ना चाहते है यह तो बहुत खराब सपना है सच में आज तो सिम्भा बड़ा ही धीब लग रहा है चलो चलके देखते कि हम क्या कर सकते हैं चलो यह अच्छा विचार है क्या हुआ है सिम्भा आज तुम ठीक नहीं लग रहे हो सिम्भा क्या हो तुम्हें क्या तुम आज शेर्खान के एलाती में गए ते तुम परिशान हो क्या तुम्हें शेरकान ने पकड़ने की कोशिश की सिम बात तुम हमें बताओ की क्या हुआ है हम तुम्हारी मदद करने की कोशिश करेंगे हाँ हम तुम्हारे दोस्त है उन केडों ने खुद को कवच में बंद कर रखा है वहां वो सांस भी नहीं ले पाएंगे और कहते हैं वो उड़ेंगे वो पाया कलेट होना जा रहें और दुबारे इस तरह नहीं हो सकते उन्हें अब बुनने की क्या जरूरत है यह बहुत बिमार है उसे जंगली बुखार है जो उसे भ्रामित कर रहा है उसके पास माच जाओ यह फैलने वाली बिमारी हो सकती है तुम देख रहे हो ना सेम भी कमने है क्या हो रहा है आज सिंबा जीब सा क्यों लग रहा है शान्त हो जाओ सिंबा को की जंगली बिमारी हो गई है देखो वह कैसे शान्त है हमिने उसकी मदद करनी चाहीं हम इसे नहीं चौड़ना चाही है आप नहीं हमें उन्हें बचाना जाहिए जल्दी करो एलेक्स को यहां बचाना जाए उसकी जरूरत है ठीक है मैं जाता हूं मैं जल्दी जाओंगा थोड़ा जल्दी हो सकता है शिगारूनिस का पीछा किया हो हमें इसे घंड ले जाना चाहिए पतलो नहीं नहीं एलेक्स जल्दी यहां आ जाएगी नहीं मुझे नहीं लगता इसे घर ले जाना चाहिए कितने बेबस हैं है ना देखो शैद सैम आ गया है वह जल्दी आ गया उसे देखो पहले कितनें है अई, हम। gonna डडा करें गया को आधों कितने हैं अंधू कि κα साल धी नुसमा उसे अंधू हम। मैं बता दी कितने हैं। नर्स थोड़ी पत्यां लेकर आओ हाँ हो गया ये लो में ले आई पत्यां हमें इसे यहां लगाना है ऐसे क्या बत्पो आ रही है ये होश में लाने की दवा है उसे जल्दी ही होश आ जाएगा देखती जा मुझे लगता है वो घबरा गया है सिम्बा तुम्हें अगस्तियां से बात करनी चाहिए तुम्हें जो भी महसूस हो रहा है मुझे सब कुछ बताओ उससे मुझे तुम्हारी देखबाल करने में मदद मिलेगी ठीक है अब हमें बलू की मदद करनी चाहिए फिर किलेंगे अगस्तिया से बात कर लेना शुक्रिया फिर मिलते हैं चलो अगस्तिया अंतिसार कर रहोगा अगस्तिया क्या तुम वहां हो क्या तुम बहार आ सकते हो सिम्बा की तब्वित कुछ ठीक नहीं है उसे आप से बात करनी है मैं उसके इस मजाग से परिशान हो जाता हूँ चल्दी करो अगस्तिया हमें सच में तुम्हारी मदद चाहिए मैं यहाँ हूँ बक्षो औरफ चिला ना बंद करो अम मुझे सच में बताओ कि तुम्हें मिला क्या है मैं यकीन से तु नहीं कह सकता लेकिन एलेक्स ने कहा है कि आपको पता होगा कि सिम्बा के लिए क्या करना है तुम समझ सकते हो ना कि उससे कुछ अजीब सा दिखा है क्या आप यकीन से कह सकते हैं कि आपकी परिशानी का कारण यही है अपनी योजना के लिए मुझे अपने साथ में रखना नहीं अगस्तिया यह गंभीर मामला है मुझे लगता है कि वो इन सब से समझ जाएगा मोटू हाँ सही का पर मैं कि भूक लगी है चलो देखते हैं दरसल हमारा सिम्बा घबराट के करन परिशान है यह युवाओं में सामानने बात है तुम कोई ऐसी बात से परिशान है जो तुम्हें समझ में नहीं आ रही मैंने जानवरों को जारियों में कुछ बुनाई करते हुए देखा है उन्होंने कहा वो सो रहे हैं ताकि उनकी पाया कलट हो सके तुम्हारा मतलब है काया पलट मेना मतलब वो सोने के लिए जाते हैं और तितलिया बन जाते हैं पर वो उसके अंदर कैसे जिएंगे उन्हें गुटन हो रही होगी ना नहीं, सिम्बा उनका सुरक्षा कवज उनकी रक्षा करता है, जब तक उनके पंख नहीं आ जाते, समझें, सुरक्षा कवज रेशम के बने होते हैं, उसमें तित्लियों के निर्मान होता है, और पंख घाते ही उड़ी जाती है, रेशम सच में रेशम छोड़ जाती हैं वो, ह हमें हमारे ख़जाने की चाबी मिल गई लगता है कोई बड़ी बात रही है आप लोग उल्जन में थे कल हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे कीरो ने बताया था कि हम दोस्त हो सकते हैं जब वो परिवर्ते तो जाएंगे उन्हें ने काफी अच्छी बाते बताई क्या तुम अब अच्छा मैसूस कर रहे हों काफी बैतर शुक्रिया बग्शोट तो क्या तुम मुझे दिखाओगे कि वो कहां है क्यों नहीं जरूर बत कर लिया तो अब हुआ है उनका पीछे करना चाहिए है हमें कैसे पता चलेगा वह कहां जा रहे है हमने पहले रिशम को खूजा होता जिससे कि हम अमीर बन जाते और हम यह जानेंगे कि ग्रहा को किस तरह के रिशम पसंद है है ना मोटो हां और पैसो कैसे बातेंगे मैं तो कहता हूं जो भी अच्छी होजना बनाएगा वह ज्यादा पैसे लेगा है ना तुमने मेरी आथ पोड़ दी तुम इसे लिए कर रहे हो ना तो गलती शुलग गया और सारा ख़जाना तुम्हें मिल जाए तुम्हारा बतलब हाँ हां हां मुझे ख़जाना ढोड़ने में तु सर्फ बहार नजर रखो मुझे पता है कि यही कहीं पर है हम जानते ही आप गयन के बहुत करीब है शुक्रिया दोस्तों पिर भी लेंगे वो चला गया तो लेकिन उसने हमें ख़जाने का शिकारी बताया तुम्हारा बतलब गयन था रुको जल्दी चलो वक्षोट मैं उन् क्या तुम्हें उन्हें देखा वहार है तुदा अराम कर ले तो तुम्हें ही रुको मैं ख़जाने के लिए जाओ कितना और आगी सिंबा बस बोड के पास ही है मुझे एसा लगता है मूपी ख़जाना बस मिलने ही बाला है आज़ा बस तुम्हें लेगा ये क्या है हाँ ये तो बस पक्षी है बस बहुंच गये इनमें से कौन सा है वो वहाँ देख रहे हो वो वेनेसा है मैं पहले उसी से मिला था बक्षॉट क्या हो गया मेरे पैर में काटा लग गया जो मुझे बहुत परिशान कर रहा है ये तो सुई की तरह लग रहा है ये कीरे रेश्म की बुनाही इसी से करते और अपना सुरक्षा कवच बनाते है वो मुकाबला कर रहे थे कि पहले कवच कौन बनाता है ये सफेद गाठी हमें अमीर बना सकती है वहाँ पाने के लिए अच्छी होजना बनानी होगी हाँ सही कहाँ हाँ हाँ मैं नहीं कुछ रिलने की आवाज तो ये बात है हमें इन से दूर जाना चाहिए ताकि ये डरे नहीं हाँ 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 चलो चलते हैं कि रहो हम यहां खजाने के लिए आये हैं हम समुद्री लुके रहे हैं समझे माफ करना मैं भूल गया था मैं देख रहा हूं कि वह बाहर आ रहे हैं और जल्दी वह उर्ना सीख जाएंगे हाँ देखो किता सुंदर है हाँ हाँ सिंपा वह पहारा देखा मैंने हाँ मजा आ गया हाँ क्या बात है अब हम इनके रेशम ले सकते हैं और अमेर बन सकते हैं वह कितनी संदर है अगस्तिया ने हमें नहीं बताया कि वह इतनी संदर होती है ठीक हो मोटू उसके जाते ही हमें हमारा कजाना मिल जाएगा चलो देखते हैं बाकी की तयार है या नहीं ठीक है अरे वह कहां जा रहे हैं चलो चल के देखते हैं जल्दी चलो जल्दी वह देखो वाँ तो अब पता चला है कि दितिया कैसे बनती है रेशम कहां से आता है इस बार हमें अमीर बने से कोई नहीं रोक सकता हाहा क्या तुम्हें लगता हमेने सिखा सकते कि कैसे जमीन पर ना गिरा जाए हाहा हाहा मुझे असा नहीं लगता मुझे भी नहीं हाहा हाह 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 देखो वो उड रही है कितने सुन्दर लग रही है हाह लगता है जिए सोने की बनी हुई हो हाह हाह देखर लक्लात्यच करते हैं जिए लगता है कि में कल तक इंतजार करना जाहीं लगता है कल जर सब चले जाए गे तो प्र तो आमंने लगत्वा कोई नहीं ंहीं देखेगा है सभजी pret हम सब आप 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 मैं मुट्थू समय के है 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 सब क्या तुम्हे मैं याद हूँ हाँ सिंबा हम तुम्हे हमेशा क्या याद रखेंगे आप हमारे इस नए रूप के बारे में क्या सोचते हैं? बहुत सुंदर है मैं नहीं जानता था तुम लोग बाहर आओगे तो इतने सुंदर लगोगे शुक्रिया सिंबा, हम भी हैरान है लेकिन आपको ये कहना चाहिए कि हम दोस्त है मैं उम्मीद करते हैं कि हम चलते ही तो भारे मिलेंगे और आपको हम तितलीयों की दुनिया के बारे में और भी बाते बताएंगे और आपको आपके पिता जी की तरह एक महान राजा बनने में मदद करेंगे काश कि हम भी ऐसे उड़ सकते कैसे हो सिंबा? मुझे यकीन नहीं था कि तुम हमारे काया पलट टेक में आओगे मैं कैसे नहीं आता? आज सिंबा और बगशोट में तितलियों के काया पलट के बारे में कुछ सोचा है आने वाले कल में वो और भी साहस के कारे करेंगे हम देखेंगे कि आगे वो और किन चीजों की तलाश करेंगे